आज 10 दिसम्बर 2018 है और सुमबार का दिन श्री विकमी समवत 2075 है और शक्त समवत 1940 मार्गशी इश्मास चल रहा है और शुक्र पक्ष तृतिया थी थी है शाम 5 बचकर 50 मिनट तक और उसके बाद चतूर्थी थी थी पूरा शाड़ नक्षत्र है सुभे 10 बचकर 37 मिनट तक और उसके बाद उत्रा शाड़ नक्षत्र है चंद्रमा चल रहे हैं धनूराशी में और चंद्रमा मकर राशी में प्रोवेश करेंगे आज शाम 5 बचकर 18 मिनट तक मेशराशी वालों की मन की परिशानियों को एक बड़ा कारण ये भी है कि रिष्टों को संभालना कठिन पो रहा है अब विश्वास से रिष्टे बिखर जाते हैं क्योंकि ये भरोसे की नीम पर टिके होते हैं पर रिष्टों को सहेजने और समारने के लिए वक्त तो लगाना ही पड़ेगा क्या करना चाहिए समय तकदीर शायद इस दिशा में आपकी मदद ना करें पर आपकी कोशिशे जरूर मदद करेंगी और इस विचार से जिंदगी के फैसले करने होंगे रिष्टों को साथ लेकर चलना होगा ताकि जिंदगी में बड़ी उपलब्धियों को प्राप्त कर किया जाए और ऐसा करते हुए हर संभव यत्न भी कर लिए रिष्ब राशी वालों के लिए घर परिवार की खुशियां बनी हुई है और रिष्टों को संभालना आसान हो रहा है पर परिशानी है कि आप उस अच्छाई से पूरा लाव नहीं उठा पारें आपका सारा ध्य बिद्ध कामकाज कि मुद्धों को सवारने में लगा हूँ है क्या करना चाहिं से अपनी जिन दिजधी की जुनाऊतिएं को समझना भी होगा और अपनों की हर संभव सहायता भी करनी होगी और सबसे जुरोरी इस समय ये होगा कि आप अपनी कोशिश ओं को एक सही धिशा अपने कामकाद से जुड़े मुद्दों को संभालने में आपको भरपूर मदद मिलेगी, ऐसा ही कहते हैं आपके ताहिए, बितुन राशिवालों के लिए परिशानिया इस रूप से बनी हुई है क्योंकि रिष्टों को संभालना मुश्किल हो रहा है, और इसी वज़े से आ आना पड़ेगा और लोगों पर भी उतना ही वरोसा करना पड़ेगा जितना खुद पर वरोसा करने की जरूत पड़ेगी, इस बात को समझ ले, कि जिन्दगी आपको बहुत कुछ देना चाहरी है, सिर्फ अपने नजरिये को थोड़ा सा बेहतर करने की जरूत है, करकराश समय आपने मन से सारी दूविधाओं को हटाकर अपनी तकदीर पर भोरोसा करने का समय अपनी कावलियत को बढ़ाने के रास्ते में जो भी रुकावटे आ रही हैं उन्हें भी दूर करने का समय. हालाद बहुत तेजी से आपके पक्ष्में बनते चले जाएंगे, अगर अपना एक एक कदम आगे बढ़ाते चले चले चाहिए हैं सिंग राशी वाले ही समझ लें के जिंदगी में सबसे बड़ा सुख ये है कि आपकी जरूरते पूरी होती ही चली जाएं और आपको अपनों का साथ मिला रहे है आपकी कामकाच की स्थिती बेतर हो रही है और आपक के प्रती तवज्यों आपकी शक्सियत को निखार रही है ऐसी सुंदर परिस्तितियां ही इंसान को बड़ी सफलता से रूब भुरू कराते हैं क्या करना चाहिए समय में किसी प्यार के रिष्टे को आगे बढ़ाने के लिए प्रयत्न करना होगा मुश्किले हैं लेकिन इस तरह के परिवर्तन लाने का विचार चाहे कामकाज को लेकर हो या निजी जीवन को लेकर पर बड़ी सचाहिए है कि आपकी इच्छा जरूर है पर आपकी मेहनत में कमी है और यही वज़ा है कि इच्छाएं परवान नहीं चड़ रही है जब तक आप अपनी एकागरता को बढ़ाएंगे नहीं तो यह कमी चलती चली जाएगी क्या करना चाहिस समय में कई तरह के अच्छे विकल्प आपके सामने हो सकते हैं लेकिन अपनों की सलह भी लेनी होगी और उनसे कुछ न कुछ सीखने की कोशिश भी करनी होगी और सबसे बड़ी बात ही है कि अपनी बूचते चले जाना पड़े हैं खासकर उन रुकावटों को नजर अंदाज ना करें जो बार बार आपके लिए परिशानी का सबब बन रही हैं अपने पैसे को कहीं फसाएं भी नहीं क्योंकि ऐसा करने से कई चीजों पर इसका असर आ सकता है तुलाराशी वालों के लिए पैसे किस्तिति ठीक है पर पैसे से जुड़ी सही योजना बनाने की ज़रोत है रोजमर्रा के रूप में अगर कुछ न कुछ आपके हाथ से फिसलता चला जाएगा तो ये भी अपने आप में ऐसी कमी है जिसे दूर तो करना ही पड़ेगा अगर खर्चे भी बेकाबू होते चले जाएं तो बचत भी संभालनी मुश्किल ही हो जाएगी परिस्तितियां जब आपके खिलाफ चल रही हो तो उससे भी बहुत कुछ सीखा जा सकता है पर ऐसा करने के लिए अपने मन को साफ करना पड़ेगा और अपनी कमियों पर काम करना पड़ेगा संसार में जीते हुए हम सब इस बात को भली भांचती जानते हैं कि हमारे अंदर क्या कमी है उन्हें बहुत शिद्दत से दूर करने की कोशिश करनी होता है विश्चिक राशी वालों की काम काज के प्रती तवज्जु अच्छी है यह और बात है कि रोजमर्रा की चुनाती आपको परिशान करती चली जा रही फिर भी सफलता का एक बहुत बड़ा मापदंड यह होता है कि अपने प्रयास का लाब बना रहे हैं पर लाब के मापदंड से काम काज का अंकलन करना कभी भी ठीक नहीं होता इसलिए अपने काम को बढ़ावा देना होगा ताके बड़ी सफलता मिल सेगा क्या करना चाहिए समय में अपनी काबलियत को बढ़ाने के लिए आपको अपने अंदर जुनून की भावना लानी होगी और आपकी थोड़ी सी महनत से आपकी तकदीर के बड़े द्वार खोल जाएंगे आपकी कुंडली का साफ इशारा है जो आपके लिए कई अच्छे विकल्प खोलता चला जाएगा धनू राशी वालों के लिए हालात स्तेर हैं पर किसी भी तरह का खत्रा मोल लेने से बचना होगा समस्या इस समय की ये है कि आप खुद किसी विचार को लेकर उतेजित होते चले जा रहे जिसे अंजाम देना इस समय ठीक नहीं है इसलिए संभल कर चलना इस समय बहुत जरूर है क्या करना चाहिए समय होगा किसी यात्रय बदलाव की मजबूरियां हो तो भी जिन्दगी खुशी अपनों से मिल बैठ कर ही बन पाएगी इनसान अगर ठान ले तो दूर स्थान से भी अपनों का ख्याल रखा जा सकता है बस अपनी सोच को इस रूप से नियंतरित करने की जरूरत है जिसमें आपकी इमानदारी भी जिल्क है मकर राशी वालों के लिए धनलाब की परिस्तितियां मिली जूली है लाब की संभावनाय भी हैं और हानी का अंदेशा भी है इसलिए किसी भी बात को समझना थोड़ा सा कठिन हो सकता है ऐसे में अपनी प्रात्मिक्ता के शेत्र को समझ लेना और उसी में तवज्जो बनाया रखना ज्यादा जरूरी है और वो आपका काम और आपका कारोबार क्या करना चाहिए समझ अपनी तकदीर की भूमिका इस रूप से बनी हुई है जिसमें आपकी लगन जुड़ी रहनी चाहिए क्योंके काम की स्थिति ठीक है सिर्फ पैसे को संभाले रखने के लिए और ज्यादा सूजबूज की जरूरत पैसा कहां से आ रहा है और किस रूप से लग रहा है ये भी समझना पड़े क्या न करें समय में बिना सोचे समझे कोई ऐसा कदम न उठाएं जिसे फिलहाल ठाम लेने की जरूरत लोगों के प्रती अविश्वास की भावना बढ़ाकर आप अपने कदम इस रूप से ना बढ़ाते चले जाएं जो भुविश्य में जाकर बड़ी परेशानियों के कारण बन जाएं उमराशी वालों के लिए स्थिति है पैसे को लेकर संभल कर चलने की जरूरत पड़ेगी क्या करना चाहिए समझे है पैसे को लेकर संभल कर चलने की जरूरत पड़ेगी घर परिवार में सुख बना रहेगा पर पैसे से जुड़ी जरूरतें बढ़ती चली जाएंगी बहुत ज़्यादा पैसा जुटाने से बचना होगा मीन राशी वालों के लिए पारिवारिक परिस्तियां थोड़ी सी कठिन होती चली जा रहे हैं क्योंकि विचारों को मदभेद नजर आ रहे हैं इसलिए अपनी अच्छाई को हर सूरत में बनाए रखना होगा ताकि जिन्दगी की खुशी बनी रहे क्या करना चाहिए समय में कामकाज के प्रती आपकी तवज्य अच्छी है जो आपके हालात को सुधारती चली जा रहे हैं फिर भी किसी भी तरह के बड़े परिवर्तन से बचना होगा अपने पैसे के दबाव को बढ़ाते चले जाने से बचने की जुरूत पड़ेगी क्या न करें समय में किसी प्यार के रिष्टे में अपनी इच्छाएं इतनी ना बढ़ाएं जिने संभालना मुश्किल हो जाए पर अपनी ही धुन में कोई ऐसी बात न कहें जिसके चलते रिष्टों की बात बिगडती चली जाए